दोस्त, बहुत ही दुख होता है जब ऐसी घटनाएं आपको सुनने को मिलती हैं और ऐसे व्यक्ति के बारे में जिसके ऊपर आप भरोसा करते हो, जिसके ऊपर जोमैटो या फिर स्विगी कंपनी भरोसा करती है, जिसके ऊपर पूरा समाज भरोसा करता है, और ऐसा व्यक्ति जब इस तरीके की घटनाओं में संलिप्त हो जाता है तो एक एक तरफ तो भाई विश्वास नहीं होता है, सबसे पहली बात। दूसरी तरफ ऐसा लगता है यार कि ये आदमी भी क्या ऐसा कर सकता है, और फिर बहुत ज़्यादा हैरानी होती है और फिर गुस्सा भी आता है। आज मेरा हाल कुछ इस तरीके से ही हो रहा है। ऐसे तो मतलब अक्सर ऐसी घटनाएं आपको सुनने के लिए मिलती रहती हैं, लेकिन दोस्त खासकर ये चीज़ें मतलब बहुत ही ज़्यादा अनोखी तब हो जाती हैं जब कोई डिलीवरी बॉय, मैं यहाँ पर किसी भी कंपनी का नाम नहीं लूँगा, ठीक है, खुल करके, इसीलिए मैंने दोनों कंपनी को इंक्लूड किया हुआ है, जोमैटो कंपनी को भी, स्विगी कंपनी को भी। गाइज जोमैटो या फिर स्विगी ही स्विगी में से ही किसी एक के डिलीवरी बॉय ने इस तरीके की हरकत करी है। देखिए थंबनेल पर, पोस्टर पर आपने ऑलरेडी पढ़ लिया है कि जोमैटो स्विगी का डिलीवरी बॉय लड़की के साथ में, मतलब जो भी है, मैं मुंह से नहीं बोलना चाहूँगा, ऐसा कुछ करने के मामले में उसको जेल हो गई। दोस्त मैं तो कहता हूँ ऐसे लोगों के लिए जेल बहुत ही कम है, मतलब वो पर्याप्त नहीं। ऐसे लोगों को तो भाई ऐसे अंजाम तक पहुंचा देना चाहिए कि मतलब एक एक टाइम जब ऐसा कोई व्यक्ति करने के बारे में सोचे तो वो मतलब थोड़ा सा उसके अंदर खौफ हो, थोड़ा सा उसके अंदर डर हो कि नहीं अगर मैं ऐसा करूँगा तो मेरे साथ में ये हश्र हो सकता है जो इस व्यक्ति के साथ में हुआ था। इस तरीके का डर जब तक इन लोगों के अंदर नहीं आएगा। देखिए मैं ये बिल्कुल भी नहीं बोलता हूँ कि जोमैटो के डिलीवरी बॉय गलत होते हैं या फिर स्विगी के डिलीवरी बॉय गलत होते हैं। मैं तो ये बोलता हूँ भाई डिलीवरी बॉय गलत होते ही नहीं हैं। आप मुझे एक बात बताइए दोस्त, डिलीवरी की नौकरी, डिलीवरी बॉय की जॉब कौन करता है? कोई अंबानी परिवार से आते नहीं है ये लोग, कोई गुंडे या फिर कोई मतलब वैसे बैकग्राउंड के ये लोग होते नहीं हैं, नॉर्मल से फैमिली के होते हैं। सबका एक परिवार होता है, कुछ ना कुछ मजबूरी होती है, रोजी रोटी पेट पालने के लिए लोग डिलीवरी बॉय का काम करते हैं। बहुत सारे लोग आपने देखा होगा आ, मतलब साइकिल से जॉब करते हैं, बहुत तरीके की चीज़ें आप मार्केट में सुनते हो। मेरे कहने का मतलब ये है कि कोई बहुत अमीर खानदान से ये लोग नहीं आते हैं, नॉर्मल से लोग होते हैं। तो ऐसे लोगों को गलत कहना आ, मतलब गलत ही होगा, ठीक है। देखो रोज डेली काम करना, डेली अपने पेट को पालना, डेली जब ये काम नहीं करेंगे तो इनके घर में चूल्हा नहीं जलेगा। मैं बहुत अच्छी तरीके से मैंने फील्ड पर इन चीज़ों का एक्सपीरियंस किया है तो मैं आपको बता रहा हूँ। लेकिन दोस्त मैं ये नहीं बोल रहा हूँ कि डिलीवरी बॉय गलत होते हैं, आप ये बोल सकते हो कि कुछ ऐसे आरोपी होते हैं जो डिलीवरी बॉय के भेस में इस तरीके का करते हैं। कुछ आ, मतलब कह भी नहीं सकते हैं ऐसे जो आ, मतलब उस टाइप के लोग होते हैं। हो सकता है ये लोग जोमैटो स्विगी कंपनी को ज्वाइन कर लेते हैं, उसके बाद में जा कर के अपने आ, मतलब हस हस्र करते हैं इस तरीके का जो भी वो लोग करते हैं। तो कुल मिलाकर के ये लोग कंपनी को भी बदनाम करते हैं, जोमेटो स्विगी इनकी आड़ में इस तरीके से करते हैं। अभी मैंने पीछे एक वीडियो भी बनाया था, कुछ लोग ऐसे थे जो जोमेटो स्विगी की आड़ में गलत चीज़ों को सप्लाई कर रहे थे। मतलब देखो पुलिस वगैरह चेक भी नहीं करती है। उस वीडियो का लिंक मैं आपको नीचे डिस्क्रिप्शन वगैरह में दे दूंगा, काफ़ी अच्छा खासा व्यूज़ उस पर है, आप लोगों ने देखा होगा उस वीडियो को। तो दोस्त लोग क्या है कि क्योंकि पुलिस चेक भी नहीं करती है तो लोग इस तरीके का मतलब आ, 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 क्या बोलते हैं उसको, इसके आड़ में गलत कामों को करने का आ, कोशिश करते हैं। अब देखिए दोस्तों, थंबनेल पर आपने सारी चीज़ें पढ़ ली, क्या है क्या मामला है सब कुछ मैं आपको बताऊंगा। घटना कहाँ की है, किस तरीके से बंदे ने क्या किया है और क्या क्या मामला है, पुलिस ने अभी तक क्या किया, सारी चीज़ें मैं आपको इस वीडियो में कवर करूंगा। बस हाथ जोड़ करके मैं आप लोगों से सिर्फ एक विनती करूंगा, सिर्फ एक विनती करूंगा। मैं ये नहीं बोलूंगा इस वीडियो को लाइक करो, मैं ये भी नहीं बोलूंगा इस वीडियो के नीचे कमेंट करो, सिर्फ एक विनती करूंगा, आप इस वीडियो को भाई शेयर कर दो। मैं चाहता हूं, देखो कोई भी न्यूज़ चैनल आप देखते हैं, कोई भी कवर ओवर इस तरीके की न्यूज़ को कवर नहीं करता है, ठीक है दोस्त। मैं आपसे रिक्वेस्ट करता हूं कि इस वीडियो को आप शेयर कर दो। इस वीडियो के नीचे एक शेयर का बटन आपको दिखेगा, उसे दबा करके इस वीडियो को व्हाट्सअप पे या फिर जहां मर्जी आप शेयर कर दो, लेकिन शेयर कर दो। सबसे इंपॉर्टेंट, चैनल सब्सक्राइब कर लो, ये चैनल आपको बहुत ही ज़्यादा काम आएगा, मैं आपको विश्वास दिलाता हूँ। नीचे आपको लाल कलर का बटन दिखेगा, उसे दबा करके बेल आइकन कॉल पे सेलेक्ट कर लीजिए। कि अगर आप पहले से जोमेटो या फिर स्विगी कंपनी में काम करते हो, डिलीवरी बॉय हो, तो हो सकता है कि आपको मतलब कि मेरी बातें हो सकता है आपको बुरी लग जाए, ठीक है। लेकिन दोस्त अपने आप को मतलब अपने आप को इस वीडियो से कंपेयर मत करो। आप अपने आप को, ये जो व्यक्ति है जिसने ऐसा गलत काम कर दिया है, आप इससे अपने आप की तुलना मत करो। दोस्त आप बहुत सही हो, ठीक है। मैं ये बिल्कुल भी नहीं बोल रहा हूँ कि डिलीवरी बॉय गलत होते हैं, ऐसे कुछ गलत लोग होते हैं जो डिलीवरी बॉय के भेस में होते हैं। तो अपने आप को इस चीज़ से कंपेयर करने की बिल्कुल भी ज़रूरत नहीं, आप अपनी जगह पर सही हो। हर एक काम, कोई काम छोटा बड़ा नहीं होता है, आप जो भी कर रहे हो बहुत सही कर रहे हो। अब देखिए दोस्त, दूसरा मुद्दा क्या है कि इसमें हिंदू और मुस्लिम का भी मुद्दा आ सकता है। आप अक्सर आए दिन देखते होंगे कि इंडिया में इसी बात को लेकर के लड़ाई होती रहती है कि ये हिंदू, ये मुसलमान, ये मुसलमान, ये हिंदू, दोनों को, दोनों के बीच में कुछ ना कुछ विवाद करवा के जो राजनीतिक पार्टियां होती हैं वो फायदा उठा लेती हैं। आप सभी लोग अच्छी तरीके से जानते हो। तो दोस्त यहाँ पर मैं जो है कि हिंदू मुस्लिम करने के लिए भी बिल्कुल नहीं आया हूँ, ठीक है। देखो दोस्त, कुछ हिंदू भी मतलब ख़राब होते हैं, कुछ हिंदू भी ख़राब होते हैं और कुछ मुस्लिम भी ख़राब होते हैं, ये बात आपको माननी पड़ेगी। अब जो कुछ हिंदू ख़राब होते हैं ना, उनके वजह से पूरा हिंदू समाज बदनाम होता है। होते कुछ ही ख़राब है। जैसे एक एग्जांपल होता है, अगर आ, मतलब कि 10 एप्पल 10 सेब रखा हुआ है, उसमें से एक ख़राब है तो 10 के 10 ख़राब हो जाएंगे, ये आपको अच्छी तरीके से पता है। तो कुछ हिंदुओं की वजह से पूरा हिंदू समाज बदनाम होता है, कुछ मुस्लिमों की वजह से पूरा मुस्लिम समाज बदनाम होता है। ना तो हिंदू खराब होता है, ना तो मुसलमान खराब होता है। ऊपर से सब लोग सेम ही आते हैं, सबका धर्म यहाँ पर आकर के बढ़ जाता है। मैं तो आप लोगों को बस यही बोलूँगा कि अगर ठीक है आप डिलीवरी बॉय हो, आपकी आ, आ, मतलब क्या बोलते हैं, वो जिम्मेदारी बनती है कि आप अपने समाज को स्वच्छ रखो, आप अपने समाज को सही रखो। आपके ये दायित्व तो बनता है कि आप अपने आसपास, मैं ये नहीं बोल रहा हूँ आप चाहे हिंदू हो चाहे मुसलमान हो, आप अपने आसपास के लोगों को परखिए। आपको लगता है कि ये व्यक्ति गलत कर रहा है, बिल्कुल उसका समर्थन मत करिए, बिल्कुल उसके खिलाफ हो जाइए, उसको समाज में निकाल करके बाहर कर दीजिए। चाहे आप हिंदू हो चाहे मुसलमान हो, इससे फ़र्क नहीं पड़ता, क्योंकि इंसान आप हो और इंसानियत आप ही को दिखानी पड़ेगी। देखिए मामला क्या है कि 19 वर्ष की एक लड़की है जिसने जो है कि खाना ऑर्डर किया। मैं जोमेटो या फिर स्विगी किसी का भी नाम नहीं लूँगा, दोनों में से कोई भी कंपनी हो सकती है, इसलिए मैंने दोनों कंपनी को इंक्लूड किया। फिर भी बोलता हूँ कंपनी की बिल्कुल गलत गलती नहीं, ये इंसान गलत है, ठीक है। मुझे प्रॉब्लम इंसान से है। मेरा ओपिनियन क्या है वो भी मैं आपको आगे अभी वीडियो में बताऊंगा। उन्नीस वर्ष की एक लड़की होती, उन्होंने खाना जो है कि ऑर्डर किया, डिलीवरी बॉय आता है जो है कि खाना देने के लिए, फिर उनके साथ में कुछ ना कुछ घटनाएं होती हैं, वो मैं अभी आपको आगे बता रहा हूँ। लड़की ने पुलिस में जाकर के कंप्लेन किया। मुझे ये बात बहुत ही ज़्यादा अच्छी लगी। देखिए शायद आपको पता ना हो, लेकिन जितना ज़्यादा जुर्म करना अपराध है, जुर्म करना जितना अपराध है, उतना ही ज़्यादा जुर्म सहना, जुल्म सहना भी अपराध होता है। अगर आप चुप, आपको कोई एक थप्पड़ मार दे तो जितनी गलती उसकी है, अगर आप उस एक थप्पड़ को सह लोगे, बैठ जाओगे, कुछ नहीं करोगे या फिर उल्टा उसको थप्पड़ नहीं मारोगे, तो उससे कहीं ज़्यादा गलती आपकी है, ठीक है। तो सबसे पहले तो मैं इस आ, आ, मतलब लड़की की तारीफ़ करना चाहूँगा कि इसने आवाज़ उठाया उस व्यक्ति के खिलाफ, बिना डरे, बिना समाज का ख्याल किए, बिना मतलब कुछ भी सोचे उसके खिलाफ आवाज़ उठाया, जा कर के पुलिस में कंप्लेन कराई। सबसे पहले तो मैं इनकी तारीफ़ करता हूं और मैं हाथ जोड़ करके मतलब आपसे भी बोलता हूं कि आप अगर एक महिला हो तो प्लीज़ मतलब गलत चीज़ों के खिलाफ आवाज़ उठाओ, ये चीज़ बिल्कुल सही होती है। दोस्तों घटना करीब 17 सितंबर रात के साढ़े नौ बजे की है। लड़की ने खाना ऑर्डर किया, एक 40 वर्ष का डिलीवरी बॉय, मैं नाम भी उसका यहाँ पर ले लेता हूँ साफ साफ, इसका नाम था भाई शेख खान, शेख खान। अब ये मुस्लिम है, अब जो लोग मुस्लिम हैं वीडियो देखने के लिए आए हैं, हो सकता है वो लोग भड़क गए होंगे। देखो मैं फिर से बोल रहा हूँ, एक ये बंदा गलत है, मैं ये नहीं बोलता हूँ पूरी मुसलमान कम्युनिटी गलत होती है, ठीक है। इन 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 तरीके के व्यक्तियों के लिए मतलब पूरा का पूरा समाज बदनाम हो जाता है। तो आप ये मत समझना कि ये मुस्लिम है तो सिर्फ मुस्लिम ऐसा करते हैं, हिंदू भी ऐसा कर सकता है, ठीक है। तो सत्रह सितंबर शनिवार की रात करीब साढ़े नौ बजे जो है कि आरोपी रईस शेख, रईस शेख खान को जो है कि पुलिस ने गिरफ्तार कर लिया। मामला क्या था, लड़की ने खाना मंगाया, डिलीवरी बॉय आया, उसने खाना दिया। चालीस वर्ष का, सबसे पहले तो यार मतलब तुमको शर्म आनी चाहिए। मुझे मैं मैं मतलब कभी अभी मैं अपना ओपिनियन चलो बताता हूँ, पहले मैं आपको घटना ही बता देता हूँ। होता क्या है कि ये बंदा ऑर्डर देता है, ऑर्डर देने के बाद में लड़की को बोलता है कि मुझे पानी पिला दो।
सबसे पहले तो यार तुम इतने बड़े बदतमीज आदमी हो, इतने बड़े बेवकूफ़ हो कि वैसे तो ऐसे जो आरोपी होते हैं ना, इनको ना किसी के घर में जाने का इस तरीके से मौका मिलता नहीं है। तो ये लोग क्या है कि जोमेटो स्विगी की आड़ में इस तरीके का धंधा करते हैं, ठीक है। अब पानी मांगता है बंदा और लड़की पानी ला करके देती है, पीता भी है ये व्यक्ति, ठीक है, हराम ज़्यादा, ठीक है। पीने के बाद में ये क्या करता है कि उसका हाथ पकड़ के उसको अपनी तरफ खींच के और उसको मतलब गलत तरीके से व्यवहार करके और उसको thank you बोलता है। इस तरीके का सीन होता है। उसके बाद में मतलब लड़की अंदर चली जाती है, जो भी सीन है, उसके बाद में ये बंदा अपना चला जाता है। अब लड़की कुछ सोचती समझती उसके बाद में जा करके तुरंत ही थाने में कंप्लेन कर देती है, फिर पुलिस अपने कार्रवाई करने के बाद इसको जो है कि गिरफ्तार कर लेती है। अब दोस्तों पुलिस आगे की कार्रवाई जो भी है करेगी, इसके ऊपर जो भी है अपना करेगी, जैसा भी है वो सारी चीज़ पुलिस का काम है, वो हमको नहीं पता है। लेकिन दोस्त मैं थोड़ा सा मतलब आप लोगों से पूछना चाहता हूँ यार, ये ऐसे व्यक्ति कहाँ से आ जाते हैं समाज में, मुझे समझ में नहीं आता है। भाई तुम या तो फूड डिलीवरी करने चले जाओ या तो इस तरीके की हरकत करने ही चले जाओ, दोनों काम एक साथ तो हो नहीं सकता है। इन जैसे लोगों को क्या लगता है कि हम लोग मतलब कम उम्र के अ, अ, मतलब लोगों के साथ में इस तरीके का करेंगे और उनको डरा धमका देंगे तो वो लोग जो है कि आवाज़ नहीं उठाएंगे। लेकिन भाई सब ऐसे नहीं होते हैं, ठीक है। तो दोस्त आप इन चीज़ों के बारे में क्या सोचते हो मुझे नीचे कमेंट करके बताना। मेरा ओपिनियन बस इतना ही है। मैं अपना ओपिनियन अगर आपको देना चाहूँ तो ना तो हिंदू गलत है ना तो मुसलमान गलत है, इस तरीके के लोग गलत होते हैं। इन तरीके को लोगों को समाज में रहने का बिल्कुल भी हक नहीं है। डिलीवरी बॉय की भी कोई गलती नहीं है। डिलीवरी बॉय it means कि ये बंदा गलत है, डिलीवरी बॉय के भेस में बंदा गलत है। लोग बोलने लग जाते हैं कि जोमेटो के डिलीवरी बॉय ने ऐसा कर दिया, स्विगी के डिलीवरी बॉय ने ऐसा कर दिया, कंपनी की बदनामी करने लग जाते हैं। कंपनी गलत नहीं होती है, कोई भी कोई भी कंपनी आपके घर जा कर के छेड़छाड़ नहीं करती है। इस तरीके के लोग होते हैं जो कंपनी के भेस में जा कर के इस तरीके की हरकत करते हैं। मेरा ओपिनियन बस यही कि इंसान गलत है, ना तो कोई कंपनी गलत है, कुछ गलत नहीं, इंसान गलत है। इस तरीके के लोगों को सबक सिखाना चाहिए और ये तो कम है, बहुत अच्छे से सबक सिखाना चाहिए। वीडियो आप शेयर करोगे, चैनल सब्सक्राइब करोगे, हम अगली वीडियो मिलेंगे, तब तक के लिए जय हिंद।